Hello everyone, how are you guys, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे साथ में। This is Subhadra Mathankar और आप लोग मेरे साथ पढ़ रहे हैं work energy and power lecture number one. अगर आप इस चैनल पर बिल्कुल नए नए हैं तो I hope कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक एंड शेयर करना तो बनता ही यार। चलिए, work energy and power ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि कहीं ना कहीं आप इसको आज पढ़ रहे हो और इसको आप हमेशा पढ़ते रहोगे जब तक फिजिक्स आपके लाइफ में है, क्योंकि कहीं ना कहीं किसी न किसी पार्टिकल में किसी टाइप की Energy प्रेजेंट होती है, आपको उसका वर्क डन कैलकुलेट करना पड़ता है। तो ये टॉपिक कह सकते हो कि ऐसा टॉपिक है जो कि कहीं ना कहीं किसी न किसी जोनर में किसी टाइप के क्वेश्चंस में आपको हमेशा दिखाई पड़ेगा। तो let's start, आज की जो क्लास है उसको हम स्टार्ट करेंगे Work क्या होता है, ठीक है। छोटा छोटा मोटा मोटा एग्जाम्पल देती हूँ आपको कि यार Work कैसे होता है, क्या है चीज़ें, सिनारियो, बहुत सिंपल सिंपल भाषा के अंदर हम लोग बात करेंगे। तो let's talk about कि आपके पास में कोई पत्थर रखा हुआ है जमीन के ऊपर एंड पत्थर को आपको उसको इसकी जगह से हटाना है। तो उस पत्थर को हटाने के लिए आप क्या करोगे? ऑब्वियस ही बात है, उसके ऊपर धक्का मारोगे। यही होता है एक जनरलाइज सिनारियो में। अगर मुझे इस पत्थर को मान लीजिए स्टोन रखा हुआ है, इसके अर्थ की सरफेस पर रखा हुआ है, तो इसे इसकी जगह से हटाने के लिए मुझे कुछ फोर्स अप्लाई करना पड़ता है, है ना। तो फोर्स जब अप्लाई किया जाता है तो ये जो स्टोन है ये कुछ डिस्प्लेसमेंट मान लीजिए डी को तय करता है। इस आपने यहाँ पे फोर्स अप्लाई किया, इसने डिस्प्लेसमेंट डी चल लिया। तो what happens कि जब भी हम लोग किसी भी बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई करते हैं एंड वहां पर जब भी कुछ डिस्प्लेसमेंट हो रहा होता है तो हम कह देते हैं कि इस स्टोन के ऊपर हमने काम किया, यानी हमने इसको हटाने के लिए वर्क डन किया है। तो this is known as work done. यानी जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स अप्लाई कर रहे हो और डिस्प्लेसमेंट परफॉर्म हो रहा है तो हम कहेंगे कि वहां पे वर्क डन परफॉर्म हो रहा है। अब वर्क डन कहाँ पर नहीं होता? अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट बोले मैम वर्क डन को एक्चुअली में हम समझ नहीं पा रहे, फील नहीं कर पा रहे। तो आप ये मत समझिए कि काम हो रहा है, आप ये समझिए कि आपने फोर्स अप्लाई करना है और डिस्प्लेसमेंट भी होना है, तभी काम हो पाएगा, वरना नहीं काम हो पाएगा, ठीक है। That means कि फॉर एग्जाम्पल आप बोल रहे हो मैम मैं तो दो घंटे से पढ़ाई करने बैठा हुआ हूँ तो मैं तो दो घंटे से काम कर रहा हूँ। नहीं, ये काम नहीं होता। साइंटिफिक लैंग्वेज में काम मतलब कि आप दो घंटे से बैठकर स्टडी कर रहे हो उसको बिल्कुल नहीं बोलोगे, ठीक है। मान लीजिए आप किसी दीवार को धक्का मार रहे हो और बोल रहे हो मैम मैं तो फोर्स अप्लाई कर रहा हूँ, दीवार ही आगे नहीं जा रही, मैं क्या करूँ उसका, है ना। बट वहां पर तो वर्क डन होना चाहिए, बट नहीं, डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है मतलब वर्क डन नहीं होगा। बहुत लॉजिकल चीज है, हमें डिस्प्लेसमेंट करना पड़ेगा। अगर डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है तो वर्क डन भी आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो वर्क डन को डिफाइन करना बहुत ईजी होता है, सिंपल टास्क होता है कि work is said to be done when a force applied on a body displaces the body through a certain distance in the direction of force. Work done by a constant force हम लोग लिख सकते हैं by this formula. Work done is given as vector F dot vector D। आपको बता दूं D stands for displacement and आपका जो F होता है वो स्टैंड करता है फोर्स के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि this is the dot product, या इसको हम कह सकते हैं कि दो वेक्टर क्वांटिटी जब डॉट प्रोडक्ट से मिलती है तो हमें जो वैल्यू मिलती है वो स्केलर वैल्यू मिल रही होती है, है ना। ये चीज सभी लोग जानते हैं। क्या कहने का मतलब है कि अगर मैं बोल रही हूँ कि मेरे पास में फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो यहाँ पर डायरेक्शन का बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। सो वर्क डन को हम डिफाइन कर सकते हैं W is equals to vector F dot vector D। अब वेक्टर F vector D दोनों का डॉट प्रोडक्ट है। डॉट प्रोडक्ट सिंपली हमें एक्सप्लेन करता है कि इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से हमें जो क्वांटिटी मिलेगी वो स्केलर मिलेगी, यानी कि जो वर्क डन हो रहा है उसका कोई भी दिशा, कोई डायरेक्शन का हमें एक्चुअली में नीड नहीं पड़ता। बस हमें जानना होता है कि आपका अप्लाइड फोर्स और डिस्प्लेसमेंट किस डायरेक्शन में हुआ है। हाँ जी, आपका अप्लाइड फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन अलग अलग भी हो सकती है, नो डाउट इन that. बहुत सारे केसेस मैं आपको बताऊंगी जहां पर वर्क डन जो है वो डिफरेंट तरीके से डिफाइन किया जाता है, समझाऊंगी मैं वन बाय वन एग्जाम्पल्स के थ्रू। अभी हम समझते हैं कि what is the scalar product. Scalar product में जनरली हमारे पास में किन्हीं भी दो वेक्टर का डॉट मल्टीप्लिकेशन होता है और उसको ईजीएस्ट फॉर्म में हम सिंप्लीफाई करके अगर लिखें तो mod of vector F dot mod of vector D into में कॉस थीटा। थीटा क्या एक्सप्लेन करता है? ये जो कॉस थीटा आप देख रहे हो ये बता रहा है कि इफ मैंने किसी बॉडी के ऊपर फोर्स एफ अप्लाई कर रखा हुआ है एंड जो डिस्प्लेसमेंट है वो उन दोनों के बीच में एंगल थीटा बन रहा होता है, तो this is the generalise formula for work done. ठीक है, ये क्या होता है आपके पास में मैग्नीट्यूड के टर्म में आपका वर्क डन आप शो कर सकते हो। So let a constant force F applied on a body such that it makes an angle theta with horizontal and body is displaced through the distance S. Then work done by the force is displacing the body through a distance is given by F cos theta into में S, और we can say F S cos theta। कई जगह पे D का यूज करते हैं, कई जगह पर S का यूज करते हैं, डिस्प्लेसमेंट is all your. कई जगह पर X भी, बुक्स के हिसाब से देखिए डिस्प्लेसमेंट को आप लोग X से भी रिप्रेजेंट करते हो देख सकते हो, D से भी देख सकते हो एंड स्मॉल s से भी देख सकते हो। ठीक है, तो ये कंफ्यूज मत हो जाना कि यहाँ पे मैम S क्या लिखा हुआ है, तो basically F S cos theta को हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, this is your work done. ठीक है, क्लियर सभी को? तो ये होता है आपके पास में वर्क डन। इसको और अच्छे से एग्जाम्पल समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास में यहाँ पे मास m का मान लीजिए कोई बॉडी है, है ना, ये कोई बॉक्स रखा हुआ है, इसका मास कितना है, m मास है, और इसको हम क्या कर रहे हैं, सरफेस पे से मान लीजिए स्लाइड करना चाहते हैं या हम उसको खींचना चाहते हो। तो खींचने के लिए मैंने क्या किया, फोर्स अप्लाई कर रखा है। तो मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ से फोर्स अप्लाई करके इसको पुल कर रही हूँ। मुझे बताइएगा अगर मैं बॉक्स को, मान लीजिए आपने यहाँ पे रस्सी बांध रखी है और रस्सी को आप लोग खींच रहे हो, तो मुझे बताइए बॉक्स का जो डिस्प्लेसमेंट है वो किस डायरेक्शन में होगा? You know that कि डिस्प्लेसमेंट होगा इस तरीके से, इस डायरेक्शन में। तो आपका वेक्टर एफ यानी अप्लाइड फोर्स और जो डिस्प्लेसमेंट है उसके बीच में अगर एंगल थीटा बन जा रहा है, तो हम क्या कहते हैं कि इन दोनों के थ्रू जो होने वाला Work डन है हम उसको शो करेंगे बाई एफ इंटू में डी कॉस थीटा से, जहां पर आपके एफ वेक्टर एफ और वेक्टर डी का आपको मैग्नीट्यूड लेना है। ये चीज क्लियर है सभी को? तो ये एक जनरलाइज फॉर्मूला है जो कि आपको यूज करना है, एफ डी कॉस थीटा बहुत ज्यादा यूज करेंगे इसका हम लोग, बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि जहां जहां पर फोर्स अप्लाई हो रहा है और जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है उसका बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ने वाला है। क्लियर है ये चीज सभी को? ठीक है, तो ये होता है आपका Work डन। अब वर्क जो है मैंने जैसा एक्सप्लेन किया कि डायरेक्शन पे तो डिपेंडेंट होता है भाई कि किस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई कर रखा है और किस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। बोले तो कहने का मतलब इतना सिंपल सा है कि समझिएगा, मान लीजिए मेरे पास में ऐसे ही एक बॉक्स रखा हुआ है, इस बॉक्स के ऊपर हम डिफरेंट डिफरेंट वे में क्या करने वाले, फोर्स अप्लाई करने वाले हैं और फिर हम उसके डिस्प्लेसमेंट को ऑब्जर्व करेंगे। तो फर्स्ट एग्जाम्पल में लेट एज्यूम मैंने जो फोर्स अप्लाई कर रखा हुआ है उसका डायरेक्शन बॉक्स के पीछे से, मैं क्या कर रही हूँ, पुश कर रही हूँ बॉक्स को। एंड जब मैंने बॉक्स को पुश किया, मैं इसको किसी एंगल से नहीं खींच रही, मैं इसको पुश कर रही हूँ एंड मेरा जो डिस्प्लेसमेंट है लेट एज्यूम वो पोजीशन ए से खसक कर पोजीशन बी पर जा पहुंचा है एंड बिटवीन this position हमारा जो डिस्प्लेसमेंट है स्मॉल डी है। सो, यहाँ सिनेरियो क्या आ रहा है आपका कि आपका जो अप्लाइड फोर्स है, है ना, सो इन that case हम यहाँ पर बोलेंगे जो टोटल वर्क होगा, Work डन होगा, उसको आप लिख सकते हो F into में D cos theta से। जरा बताइए मुझे जरा सा कि जो एंगल थीटा है इन दोनों के बीच में, यानी कि फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट के बीच का जो एंगल है थीटा, वो कितना है। तो हम यहाँ कहते हैं कि angle theta is equal to zero degree. हमें हमेशा अप्लाइड फोर्स और जो हो रहा डिस्प्लेसमेंट है उनके बीच का एंगल देखना है। याद रखिएगा हम कौन सा फोर्स ऑब्जर्व कर रहे हैं, हम किस फोर्स के लिए सॉल्व कर रहे हैं, that matters, है ना। तो मैं बात कर रही हूँ अप्लाइड फोर्स के लिए, तो अप्लाइड फोर्स के थ्रू या अप्लाइड फोर्स के द्वारा, या हम कह सकते हैं कि जो F है उसके कारण जो Work डन हो रहा है वो कैलकुलेट करेंगे। तो in this scenario theta is equal to zero degree. तो यहाँ पे जब एंगल जीरो डिग्री मतलब कॉस जीरो डिग्री लिखोगे आप लोग, तो W can be written as F into में D cos zero and cos zero is equal to कितना होता है, वन होता है। सो, हम यहाँ पे बोलेंगे कि work done will be maximum, जिसको आप लोग बोलोगे F into में D। तो इस सिनेरियो में आपका जो किया गया काम होता है वो कैसा होगा, मैक्सिमम होगा, जब आपके फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट के बीच का एंगल क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, तो यहाँ पे किया गया Work डन जो होगा वो मैक्सिमम होगा, ये चीज सबको क्लियर है। सो now बात करते हैं दूसरे सिनेरियो की, यानी कि Work डन को मैंने कहा आप लोगों को कि this work done is positive, इसे हम लोग बोलते हैं पॉजिटिव Work डन। ठीक है, तो आप लोग जो Work डन पढ़ रहे हो उसमें सबसे पहला जो टाइप होता है वो होता है पॉजिटिव Work डन। ठीक है, नाउ अब इसमें चीजें क्लियर सबको, उसकी theta is equals to let assume zero degree भी हो सकता है, ठीक है। थीटा का वैल्यू जो होता है, या फिर आप बोल सकते हो कि W equals to F into में D cos theta, and ये पॉजिटिव कब होगा, वेट अ मिनट, है ना, इसको थोड़ा इग्नोर करते हैं। पॉजिटिव Work डन की बात करते हैं। अब पॉजिटिव Work डन एंड जो मैक्सिमम Work डन था सिमिलर है दोनों चीजें, पर कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्या लगता है कि अब ऑब्वियस सी बात है, जरूरी थोड़ी है कि पॉजिटिव Work डन मतलब मैक्सिमम Work डन ही हो रहा हो, नहीं। पॉजिटिव Work डन का मतलब है कि जो आपका एंगल है, एंगल थीटा, वो लाई कर रहा है from zero to ninety degree के बीच, याद रखिएगा, है ना। हम यहाँ पे सिर्फ एक ही कंडीशन अप्लाई करने वाले, जो थीटा का वैल्यू होता है उसके ऊपर टोटल Work डन हमारा डिपेंड करता है। तो अगर मेरे पास में पॉजिटिव की बात कर रही हूँ तो समझिएगा यहाँ पर कि जो अप्लाइड फोर्स का डायरेक्शन है एंड जो अप्लाइड आपके पास में फोर्स के कारण डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो कितना नहीं होना चाहिए, जीरो के नाइन्टी डिग्री नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर नाइन्टी डिग्री हुआ तो हमारे पास में जो टोटल Work डन है वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। मैं समझाती हूँ वन बाय वन। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि पॉजिटिव Work डन के लिए आपके जो थीटा का वैल्यू हो रहा है वो ऑलवेज लेस देन ninety degree रहना चाहिए। क्यों रहना चाहिए? क्योंकि हम जानते हैं कि कॉस का जो वैल्यू है, अगर कॉस नाइन्टी डिग्री हुआ तो we will say कि आपका Work डन जीरो हो जाएगा। तो इसे हम लोग कहते हैं जीरो Work डन, ठीक है। जो चीज मैं आपको बोली तो Work डन आपके पास में जीरो भी होता है। तो यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो जीरो Work डन, यानी किया गया Work डन जीरो भी हो सकता है, ठीक है। अब जीरो Work डन किस केस में होगा? जीरो Work डन होगा उस सिनारियो पे जहां theta is equal to ninety degree perpendicular होता है। तो फॉर एग्जांपल मैंने कहा कि W is equal to, आप वापस से लिखोगे F into में D cos ninety degree. क्यों? चूंकि यहाँ पर आपका F is perpendicular to D हो जाएगा। अप्लाई फोर्स एंड जिस फोर्स के कारण आप लोग यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट देख रहे हो, अगर वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो यहाँ पे work done will become zero. Example लेते हैं इसका, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। आप सभी लोगों ने देखा होगा जो कूली होता है रेलवे स्टेशन पे, कूली क्या करता है, सामान को अपने सर के ऊपर लेके चल रहा होता है। तो उस केस में आप बताइए मुझे, कूली इतना बड़ा भारी भरकम सामान लेकर के चल रहा है, बट साइंस कहता है कि उसके उसने जो काम किया वो जीरो है। वो भले ही बहुत मेहनत कर रहा होगा लेकिन उसने जो काम किया वो जीरो है। क्योंकि मान लीजिए कूली के सर के ऊपर यहाँ पर उसने क्या रखा हुआ है, बहुत सारा वजन रखा हुआ है। सो इन that case अगर मान लीजिए वो पोजीशन ए से पोजीशन बी पे डी डिस्प्लेसमेंट परफॉर्म करता है, वो क्या कर रहा है, वो डी डिस्प्लेसमेंट जा रहा है, वो ऑब्वियस सी बात है। लेकिन एक बात बताओ, कूली खुद पे फोर्स लगा रहा है, कुछ फोर्स लगा रहा है लगेज पे? नहीं, लगेज पे बाय डिफॉल्ट फोर्स लग रहा है एम जी ड्यू टू gravitation. तो यहाँ पे लगेज पे जो फोर्स अप्लाई हो रहा है वो कैसा लग रहा है, डाउनवर्ड्स एम जी लग रहा है।
सो एम जी और डी इन दोनों के बीच का जो एंगल है, तो मैंने आपको यही बताया था कि जो भी आपका फोर्स होता है और जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है उन दोनों के बीच का अगर एंगल नाइंटी डिग्री हो गया तो इन that case हम लोग बोलेंगे कि यार कॉस थीटा जो है वो कितना हो गया, थीटा का वैल्यू नाइंटी, मतलब cos ninety and cos ninety होता है जीरो, सो हमारा Work डन भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये था आपके पास में कब का सिनेरियो, जब Work डन जीरो हो रहा है। तो इसीलिए मैंने आपको कहा था कि आपका वैल्यू आपका वैल्यू हमेशा नाइंटी डिग्री से लेस होना चाहिए। तो थीटा जब लेस रहेगा तभी पॉजिटिव Work डन हो रहा होगा, ठीक है। इसके अलावा मैंने आपको बता दिया मैक्सिमम कब हो रहा होगा, ऑब्वियसली बात है जब आपके पास में कॉस थीटा का वैल्यू कितना है, जीरो डिग्री है। When theta is equal to zero degree तब मैक्सिमम हो रहा होगा and that will be F into में डी, ठीक है। तो work will be F into में डी, ठीक है। यहां से आप लोग फोर्स को लिख सकते हो डब्ल्यू बाई डी, तो ये भी एक चीज आप लोग कर सकते हो, ठीक है। Work को डिफाइन किया जाता है जूल में, अगर आपको नहीं पता हो Work को हम लोग डिफाइन करते हैं जूल के अंदर, आप लोग ध्यान रखिएगा इन चीजों का, ठीक है। तो एस आई यूनिट जो होती है, ठीक है, एस आई यूनिट जो होती है Work की वो क्या होती है, जूल से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। एस आई यूनिट जूल होती है। एंड अगर बात करती हूँ उसकी सी जी एस में, सी जी एस में आप लोग पढ़ सकते हो उसको अर्ग से, ठीक है। ये अर्ग होती है, इसको डिफाइन करना, उसको प्रूफ करना मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। तो अभी बस समझ लेते हैं कि हमारे पास में पॉजिटिव Work डन होता है, जीरो Work डन होता है, बट एक थर्ड Work डन भी होता है जिसे आप लोग कहते हैं नेगेटिव। अब भाई मैम आप तो बोल रहे थे मैम Work डन तो स्केलर क्वांटिटी है, डायरेक्शन पर डिपेंडेंट नहीं करता, लेकिन आप तो बोल रहे हो कि Work डन नेगेटिव भी हो जाता है। तो यहाँ पे सिनेरियो ये है कि अप्लाइड फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन हमें देखनी पड़ती है। तो अगर मुझे डायरेक्शन पता चल जाए तो मैं बहुत इजीली कह सकती हूँ, मुझे पता चल जाएगा Work कैसे हो रहा है। सो, सीधा लॉजिक है, इसमें हमको बिल्कुल दो चार बार दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। सेम चीज अब नेगेटिव कैसे होगा भाई, तो नेगेटिव के लिए आप भी बताइए मुझे, सिंपल लॉजिक बताना मुझे, थीटा का वैल्यू अगर सुनना, थीटा का वैल्यू if मान लीजिए नाइंटी डिग्री से बड़ा हो जाए और एक सौ अस्सी डिग्री से थीटा का वैल्यू जो है वो कैसा हो जाए, कम रहे, तो between ninety degree and one eighty degree cos theta का वैल्यू हमेशा नेगेटिव आता है ना। बेसिक ट्रिग्नोमेट्री में हमने पढ़ रखा है सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस थीटा का वैल्यू हमेशा सॉल्व करने पर नेगेटिव वैल्यू मिलता है। तो हम यहां से कह सकते हैं कि इन that case जो आपके पास में Work डन होगा वो कैसा होगा, नेगेटिव होगा, क्योंकि एंगल कहां से कहां के बीच में है, वो एंगल बिटवीन हम कह सकते हैं किसके किसके बीच में है, नाइंटी डिग्री से ज्यादा है एंड एक सौ अस्सी डिग्री से कम है। उस केस में आपका Work डन नेगेटिव कहलाएगा।
इनके एग्जाम्पल्स हम समझने की कोशिश करते हैं। अब थोड़ा सा पहले यहाँ पर समझ लेते हैं कि क्या क्या लिखा हुआ है। notes बनाना बहुत ज़रूरी होता है। notes बनाने के लिए आपके पास लिखा हुआ है कि पॉजिटिव Work मीन्स हम कह सकते हैं यहाँ पर कि फोर्स जो है आपके पास में पैरेलल टू डिस्प्लेसमेंट है और एंगल बिटवीन जीरो से लेकर के नाइन्टी डिग्री पर है, तभी पॉजिटिव हो रहा है। नेगेटिव कब होगा? जब नाइन्टी से ज्यादा हो रहा होगा। तो negative work done means that force और its component is opposite to displacement and angle between force and displacement is ninety degree से लेकर one eighty degree. Zero work done मतलब कि force is perpendicular to displacement, angle between force and displacement will be ninety degree. ठीक है, अब एक एक फटाफट से एग्जाम्पल देख लेते हैं इन लोगों के एग्जाम्पल और फिर हम सॉल्व करते हैं। <clears throat> बात करते हैं छोटे से एग्जाम्पल की जिसकी मैं बात कर रही थी कि यार किस तरीके से आप लोग सॉल्व करोगे। तो लॉजिक नंबर वन, अगर मैं आपसे एग्जाम मतलब एग्जाम्पल्स की बात करूं मैम पॉजिटिव एंड नेगेटिव किस तरीके से होते हैं। चलो पहला एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं जो कि मैंने आपको पॉजिटिव Work डन का या maximum work done work done का एग्जाम्पल दिया कि किसी भी ऑब्जेक्ट को हम लोग खींच रहे होते हो, पुश कर रहे होते हो, पुल कर रहे होते हो, तो उस सिनारियो में जनरली जो मैक्सिमम Work डन होता है वो कैसा होता है आपका, वो पॉजिटिव होता है। तो पॉजिटिव Work डन में मुझे लगता नहीं कि हमें कुछ एक्सप्लेन करना है। जहां पर हम अटकते हैं that is zero work done and negative work done, कि यार ये कैसे परफॉर्म होता है। नेगेटिव मतलब सिंपल लॉजिक है कि आपने जो फोर्स अप्लाई कर रखा हुआ है उसका डायरेक्शन डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। चलो एक एग्जाम्पल लेती हूँ जहां पे मैं बात कर रही हूँ फ्रिक्शन फोर्स की। तो फ्रिक्शन फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट की बात कर लेते हैं। That means मान लीजिए मेरे पास में कोई व्हीकल है, कोई व्हीकल है एंड कोई व्हीकल भी मत मानिए, लेट एज्यूम हमारे पास में कोई यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें आप देख सकते हो कि ये एक छोटा सा सरफेस है जिस पर कोई बॉक्स रखा हुआ है, ठीक है। तो मैंने कहा कि चलो मैं इसमें फोर्स अप्लाई कर रही हूँ एंड फोर्स अप्लाई करने के कारण, तो ये अप्लाइड फोर्स है ना, this is applied force. Applied force के कारण एम मास का जो बॉक्स है मेरा वो इस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट डी परफॉर्म कर रहा है। बट ड्यू टू फ्रिक्शन या ड्यू टू अनइवन सरफेस हमारे दोनों के सरफेस के बीच में friction force F R F R जो है वो काम कर रहा है, ठीक है। तो ये मेरा फ्रिक्शन फोर्स है। तो मैंने कहा कि चलो बताओ मुझे फ्रिक्शन फोर्स के कारण जो किया गया Work डन होगा वो कैसा होगा। तो फ्रिक्शन फोर्स की डायरेक्शन आपके मोशन की डायरेक्शन के अपोजिट होती है। तो due to friction we can say that here friction और जो डिस्प्लेसमेंट है उसके बीच का थीटा कितना बन रहा है आपके पास में वन एटी डिग्री बन रहा है। That means मैं यहाँ पर लिख सकती हूँ F is equals to sorry W is equals to F D cos theta.
ठीक है, एफ इंटू में डी कॉस थीटा। थीटा कितना है, one eighty degree. Cos one eighty is equals to कितना होता है, minus one. So we will say कि ये माइनस एफ इंटू में D. This is the negative work done, जो कि आप लोग बोल रहे थे ना कि नेगेटिव Work डन कहाँ होता है, तो ये होता है नेगेटिव Work डन। और सिमिलरली सिमिलरली ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है ना, ग्रेविटेशन या ग्रेविटी के कारण जो Work डन होता है ना, work done due to gravity, ठीक है। इस सिनेरियो में भी अगर मान लीजिए कि आप लोग किसी ऑब्जेक्ट को किसी हाइट पर उठा रखे हो एंड डिस्प्लेसमेंट परपेंडिकुलर होता है, तो इन that case आप यहाँ पर कह सकते हो कि लेट एज्यूम आपने यहाँ पे सरफेस से किसी बॉक्स को एच हाइट पर डिस्प्लेस कर रखा हुआ है एंड उसको आप डिस्प्लेस कर रहे हो इस डायरेक्शन में, तो यहाँ पर एम जी जो है वो डाउनवर्ड लग रहा होगा, जिसको आप लोग फोर्स बोल रहे हो, ठीक है, तो वो फोर्स मास एम के कारण डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है एंड आपका जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो इस तरीके से हो रहा है। तो इन this case जो Work डन होता है due to gravity will become zero. तो ऐसा बहुत सारे केसेस में आप लोग देख सकते हो। सिमिलरली आप मान लीजिए कि आपने आ, इस ऑब्जेक्ट को उठा रखा है, same similarly same example gravity का बताती हूँ आपको। तो ग्रेविटी में ये एग्जाम्पल कब हो रहा है आपके पास में, जब आप लोग डिस्प्लेसमेंट को मतलब आप मोशन में हो, आपने किसी ऑब्जेक्ट को उठा रखा है और आप डी डिस्प्लेसमेंट इस तरीके से ट्रैवल कर रहे हो। बट what happen, जब मैंने किसी ऑब्जेक्ट को उठाया, तो जब मैंने किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगा के उसे उठाया है तो मैंने फोर्स ऊपर की डायरेक्शन में लगाया। मैंने क्या किया, मैंने जब किसी फोर्स मतलब ऑब्जेक्ट को उठाया है, समझना इस चीज को, तो मान लीजिए इस m मास के ऑब्जेक्ट को मैंने उठाया तो डाउनवर्ड फोर्स क्या कर रहा है, इस पे mg लग रहा है, बट अपवर्ड डायरेक्शन में मैंने फोर्स लगाया तो मैंने इसको उठाया है अपवर्ड डायरेक्शन में, तो जो अपवर्ड डायरेक्शन का फोर्स था, ठीक है, तो अपवर्ड फोर्स मैंने जो अप्लाई किया उसके कारण पॉजिटिव Work डन होगा। बट अगर मैं बात करूं उसी टाइम पर ग्रेविटी के लिए, तो यार ग्रेविटी तो हमको नीचे पुल कर रही है, बेसिकली अर्थ की ग्रेविटी हमें क्या कर रही है, वो उसकी तरफ ज्यादा अट्रैक्ट कर रही है। सो, यहाँ पर आपका जो मास एम का ऑब्जेक्ट है वो क्या कर रहा है, वो बाय डिफॉल्ट ग्रेविटी की तरफ डायरेक्शन में शो कर रहा है। तो ग्रेविटी के लिए हमारा फोर्स नीचे की तरफ है और हमने डिस्प्लेसमेंट कैसे कर दिया, डिस्प्लेसमेंट हमने ऊपर की डायरेक्शन में कर दिया। तो ग्रेविटी के लिए फोर्स नीचे, डिस्प्लेसमेंट ऊपर, तो यहाँ पर थीटा कितना हो गया, एक सौ अस्सी डिग्री। और in this case due to gravity work done कैसा हो गया हमारा, नेगेटिव हो गया। सिमिलरली आप कुएं से बाल्टी को खींचते हो तो अगर आप फोर्स लगा रहे हो तो आपके द्वारा किया गया जो भी Work डन होगा वो पॉजिटिव होगा, लेकिन अगर ड्यू टू ग्रेविटी पूछोगे तो वो कैसा हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो ड्यू टू ग्रेविटी वो वाला Work डन नेगेटिव होगा क्योंकि डिस्प्लेसमेंट और आपके जो भी ऑब्जेक्ट को आप ऊपर उठा रहे हो उनकी डायरेक्शन बिल्कुल मैच नहीं कर रही, या हम कह सकते हैं दोनों अपोजिट है। क्लियर?
ठीक है, तो ये था positive, negative and zero work done, तो ये आपको पढ़ना है। इसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट आता है आपके पास में relation between one joule and erg, ये रिलेशन आता है। सो, हम जान रहे होते हैं, ये कई बार पूछ लेते हैं, ठीक है, तो पता होना चाहिए बस वन जूल एंड अर्ग दोनों ही वर्क डन को कैलकुलेट करने में यूज किए जाते हैं। दोनों की यूनिट आपको याद रखनी है सी जी एस सिस्टम में एंड आपके एस आई सिस्टम में। तो हम तभी जानते हैं, we know that कि W is equals to F into में D होता है। एंड फॉर this scenario मुझे पता है कि एक जूल अगर मैं लिखना चाहूंगी तो मुझे यहाँ पे वन न्यूटन का फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा एंड उसके लिए मेरा जो डिस्प्लेसमेंट है वो वन मीटर होना चाहिए, है ना। अगर मैं चाहती हूँ कि मेरा वन जूल का वर्क डन हो तो उसके लिए मुझे वन न्यूटन का फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा जिससे वन मीटर का डिस्प्लेसमेंट परफॉर्म हो रहा है। And due to this that case मैं यहाँ पर न्यूटन को अब कन्वर्ट करूंगी डायन में एंड मीटर को कन्वर्ट करूंगी सेंटीमीटर में। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, कन्वर्जन कर रहे हैं from S I to C G S. तो सी जी एस सिस्टम में सिनेरियो क्या हो जाएगा, न्यूटन को आप लोग लिखते हो ten to the power five dyne and metre को आप लोग लिखोगे ten to the power two centimetre. Clear? जब आप इसको सॉल्व करोगे ten to the power five plus two dyne into centimetre, तो यहां से आपके पास में वैल्यू आ जाएगी ten to the power seven dyne into centimetre. तो आपको बता दूं सी जी एस सिस्टम में वन अर्ग जो होता है वो इक्वल्स टू होता है डाइन इनटू सेंटीमीटर। तो हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली लिख सकते हैं इसको erg, that means one joule is equal equivalent to होता है ten to the power seven erg. तो ये थोड़ा सा रिलेशन आप लोगों को याद होना चाहिए, ठीक है, बहुत छोटा सा रिलेशन है, that's it. Now ये तो वर्क डन हो गया हम लोगों का, वर्क डन हम लोगों ने कर लिया। अब एक छोटा सा न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन को और अच्छे से हम लोग समझने के लिए। तो अब एक क्वेश्चन है, थोड़ा सा देखिए, सॉल्व करने की कोशिश करो खुद से एंड फिर बताती हूँ आपको उसका राइट आंसर। तो क्वेश्चन को आप लोग देखिए, क्वेश्चन कितना सिंपल सा है। A car drives two hundred meter and engine effectively applies one fifty Newton of force. Calculate the work done by car's engine and give the appropriate units. बहुत सिंपल क्वेश्चन है। हमें दो चीज पता चल गई है कि कार के इंजन पे फोर्स लग रहा है hundred newton sorry one fifty newton का एंड हम सभी जानते हैं कि यहाँ पे ड्राइव कितना हुआ है, two hundred metre, that means वो हमारा क्या हो गया, डिस्प्लेसमेंट है। तो we can say कि डिस्प्लेसमेंट is two hundred metre. तो आप ये चीज़ तो जान रहे हो ना कि कार अगर चल रही है ना, आप ड्राइव कर रहे हैं कार को, तो कार का जो इंजन होगा लेट एज्यूम, तो यहाँ पे डायरेक्शन हमारी, देखो सॉल्व तो कर लोगे आप लोग, लेकिन कार का जो भी आप किस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई कर रहे हो और कहाँ पर किस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो जानना ज़रूरी है। तो कार का इंजन मान लीजिए यहाँ पर आगे की तरफ फोर्स अप्लाई कर रहा है, तो आगे की तरफ फोर्स अप्लाई कर रहा है मतलब कि डिस्प्लेसमेंट भी कहाँ होगा इसका, इसी डायरेक्शन में होगा। तो we can say theta is equal to zero degree here. तो मैं डायरेक्टली यहाँ पर एफ इंटू में डी लगाऊंगी। So for that W is equal to F into में D cos theta is equal one हो जाएगा। यहाँ से आप लोग लिख सकते हो one fifty multiply by two hundred metres, solve करने पर thirty zero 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 joules. तो ये आपका एक सिंपल सा आंसर हो गया, ठीक है। या, या फिर आप इसको लिख सकते हो कि three multiply by ten to the power four joules equal to, ठीक है, ये भी आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। तो ये छोटा सा एग्जाम्पल था। इसके बाद में हम ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Rahul lift on lift an object that has a weight of hundred newton. तो इसने लिफ्ट किया हुआ है from ground and put it on a table that is one metre above the ground. How much work have Rahul done, ठीक है, अगेंस्ट ग्रेविटी। देखो अगेंस्ट ग्रेविटी बोला है, हमसे ये नहीं बोला है कि how much work is done due to gravity. अगर ड्यू टू ग्रेविटी होता तो आंसर अलग होता। एंड यहाँ पूछा है कि रावल राहुल ने ग्रेविटी के अगेंस्ट कितना काम किया है, तब सिनेरियो बिल्कुल अलग होगा। तो in this case let assume कि आपके पास में कोई ऑब्जेक्ट है जिसका वेट हंड्रेड न्यूटन है, उसे ग्राउंड से उठा करके टेबल पे रखा है। तो टेबल का जो हाइट है, लेट एज्यूम ये टेबल है हमारे पास में, टेबल का जो हाइट है वो कितना है, वन मीटर फ्रॉम ग्राउंड। तो ये वन मीटर का टोटल डिस्प्लेसमेंट हुआ, ठीक है। और यहाँ पर वो हंड्रेड न्यूटन का ऑब्जेक्ट है, यानी कि फोर्स लग रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में कितना, हंड्रेड न्यूटन का। सो we can say कि हमारे पास में, समझना इस चीज को कि हंड्रेड न्यूटन का फोर्स जो है, मतलब ये वेट है, ये क्या है, वेट है किसका, आपके ऑब्जेक्ट का। एंड जो मैं डाउनवर्ड डायरेक्शन में शो कर रही हूँ, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में आप लोग देख रहे हो F is equals to M G के इक्वल हो रहा है, ठीक है। कहाँ कर दिया इसने, F is equals to M G के इक्विवेलेंट है। बट हमें क्या ड्यू टू ग्रेविटी पूछा है, नहीं, हमसे पूछा है अगेंस्ट ग्रेविटी। तो अगेंस्ट ग्रेविटी हम कह सकते हैं कि जितना फोर्स आपका ड्यू टू ग्रेविटी लग रहा है उसके अपोजिट उठा करके हम लोगों ने पुटअप कर दिया ऊपर, ठीक है। तो so that we can say हमारे पास में जो टोटल वर्क डन होगा अगेन Work डन को आप लोग लिख सकते हो W is equals to F into में डी। सॉल्व करोगे आपके पास आंसर आ जाएगा इसका। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत टफ क्वेश्चन नहीं है ये, ठीक है। तो you can directly write F into में डी कॉस थीटा। थीटा कितना बन रहा है, हमने इस ऑब्जेक्ट को ऊपर उठाया, ठीक है, हमारा डिस्प्लेसमेंट कहाँ हुआ, ऊपर के डायरेक्शन में। तो हमने कितने वेट के ऑब्जेक्ट को उठाया है, हमने उठाया है हंड्रेड न्यूटन के ऑब्जेक्ट को ऊपर के डायरेक्शन में, ठीक है। तो इस केस में हमारा सिनेरियो क्या हो जाएगा, W is equals to hundred multiply by one metre और हमारा आंसर आ गया हंड्रेड जूल। क्लियर। चलिए अब बात करते हैं किसकी, Energy की। Energy क्या होती है, Energy के बारे में थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। तो Energy को अगर आप लोग डिफाइन करते हो तो डेफिनेशन बहुत सिंपल सी होती है। एंड बिफोर डेफिनेशन हम लोग पहले work done by variable force understand कर लेंगे। देखो Energy जो है उसको अंडरस्टैंड करने के पहले एंड इसके बाद हमें जो समझना है that is work energy theorem, important है, काम आ जाती है हमें। उसके पहले वेरिएबल फोर्स के, या हम कह सकते हैं कोई फोर्स है जिसको हम लोग बहुत ही वेरिएबल वे में लगा रहे हैं, तो उसके थ्रू अगर कोई वर्क डन हो रहा है तो उसे कैसे कैलकुलेट करना है, इस पे हम लोग आ जाते हैं पहले, उस फिर हम लोग Energy अंडरस्टैंड करेंगे। तो लेट एज्यूम कि आपके पास में यहाँ पर एक ग्राफ दिखाई पड़ रहा है। This graph is known as F into में एफ और x graph, basically velocity time graph होता है। तो ये फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट ग्राफ आप लोग देख रहे हो। वाई एक्सिस पर फोर्स गिवन है, आपकी एक्स एक्सिस पर आपका डिस्प्लेसमेंट गिवन है। यहाँ पे जो ध्यान रखने वाली चीज है वो ये है कि आपके पास में फोर्स कैसा है, वेरिएबल है। और मैंने आपको पहले भी बता रखा हुआ है कि वेनेवर मैं आपसे जब भी मैं बोलूं बोलूं कि यार देखो यहाँ पे फोर्स है और यहाँ पे क्या है आपके पास में एक्स है, यानी एक्स मल्टीप्लाई बाय वाई जो है वो आपके पास में एरिया अंडर the curve को रिप्रेजेंट करता है। तो मेरे पास में वाई एक्सिस पर जो भी वैल्यू है वो है फोर्स की और एक्स एक्सिस पर वैल्यू है एक्स की। तो बेसिकली एक्स एक्सिस रिप्रेजेंट कर रहा है डिस्प्लेसमेंट को। तो मैं यहाँ पर बोलूंगी कि दोनों का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, मतलब जो भी एरिया अंडर the curve होगा, जो भी एरिया अंडर the curve आएगा वो क्या आएगा, बेसिकली Work डन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। कहने का मतलब क्या है कि लेट एज्यूम हमारे पास में कोई ऐसा फोर्स काम कर रहा है जो कि एक वेरिएबल है, ठीक है, एक वेरिएबल फोर्स है जिसका वैल्यू हम लोग नहीं डिसाइड कर सकते, ठीक है, एफ ऑफ एक्स। और यहाँ पर आपके पास में मुझे इस पॉइंटर से लेकर के इस पॉइंटर तक के, सभी लोग देखेंगे यहाँ से लेकर के यहाँ तक के क्या करना है, देखना है, कैलकुलेट करना है कि यार वर्क डन कितना किया गया है। तो मैं क्या करूंगी, इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक के लेट एज्यूम कि एक्स वन पहले पोजीशन थी एंड वो पोजीशन कहाँ तक शिफ्ट हो गई है, एक्स टू तक शिफ्ट हो गई है। एंड मुझे क्या करना है, मुझे ना Work डन कैलकुलेट करना है फॉर this force जो कि वेरिएबल है। तो फॉर this मैं क्या करने वाली हूँ, इसका area under the curve find out कर लूंगी। मेरा काम क्या है, मेरा काम है इसका एरिया अंडर the curve निकालना। Area under the curve find out करने से क्या फायदा होगा, सो we know that कि एरिया क्या हो जाएगा, इसका एरिया हो जाएगा एफ इंटू में एक्स, जो कि वर्क डन को रिप्रेजेंट करता है। इसमें शक किसी को? ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपका वर्क डन हो जाएगा। अब भाई देखिए वर्क डन कैलकुलेट करना है और मैंने कहा आपको कि चलो इसका एरिया फाइंड आउट करें। अब ऐसे अनइवन सरफेस का या फिर किसी भी अनइवन जो ग्राफ्स होते हैं उनका एरिया कैसे कैलकुलेट करोगे, ये मेन मुद्दा है। तो लेट एज्यूम कि ये जो पार्ट है, इसका जो एरिया है वो बहुत छोटी छोटी स्ट्राइप्स से मिलकर बना हुआ है। समझते हैं क्या बोलना चाह रही हूँ। देखिए अगर आपको इसका एरिया कैलकुलेट करना है और आपको नहीं पता कि किस तरीके से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, तो एक बहुत छोटा सा तरीका होता है कि आप मान लीजिए ये बहुत छोटे छोटे रेक्टेंगल से मिलकर के बना हुआ है। ये जो एरिया आप लोग देख रहे हैं बहुत छोटे छोटे रेक्टेंगल से मिलकर यहाँ पे क्या हुआ है, ये बना हुआ है। एंड बहुत छोटी छोटी स्ट्राइप्स निकाल लीजिए। तो आप क्या करने वाले हो, एक एक स्ट्राइप का एरिया निकालोगे एंड वो एरिया को अगर आप मर्ज कर दोगे तो आपको इस पूरे कर्व का एरिया मिल जाएगा। तो एरिया अंडर the curve निकालने का सबसे बेस्ट तरीका ये होता है, जब भी कोई अनइवन आपके पास में ग्राफ प्लॉट होता है तो बहुत छोटा छोटा, मान लीजिए कि रेक्टेंगल बन रहा है बहुत छोटे छोटे, अरे ऑब्वियस ही बात है इतने बड़े का छोटा सा हिस्सा निकालोगे तो ऑब्वियस ही बात है वो इस तरीके से ही बनेगा, है ना। कोई भी ग्राफ आप देख लीजिएगा, बहुत छोटा छोटा मान के चलिएगा कि बहुत छोटा छोटा स्ट्राइप आप लोग निकाल रहे हो। तो मैंने कहा कि उसको का मतलब पहली स्ट्राइप को करने में हमें एफ वन एक्स हमारे पास में है और इसको हम डी एक्स वन के नाम से नाम दे देते हैं कि हमको उतना पहली स्ट्राइप के लिए इतना वर्क डन करना पड़ रहा है। सेकेंड वाली स्ट्राइप के लिए हमें कितना करना पड़ेगा, F two D X two कर लोगे, है ना। थर्ड वाली के लिए आप लोग क्या कर दोगे, F three D X three कर दोगे। और ऐसे ही कहाँ तक चलेगा, डैश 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 कहाँ तक कि जब तक कि आपको आखिरी स्ट्राइप नहीं मिल जाती। सबका कैलकुलेट करके आपको क्या करना है, total work done find out कर लेना है। सो can I right, क्या मैं ऐसा लिख सकती हूँ कि work done for this smallest area, है ना, छोटे से एरिया का जो वर्क डन होगा वो क्या लिख सकती हूँ मैं, लिख सकती हूँ D W is equals to F one into में डी एक्स। क्या ऐसा लिखा जा सकता है, बताइए मुझे। तो एफ वन क्या है, एफ वन आपका जो अप्लाइड फोर्स है उसकी वही वाली वैल्यू जो कि हम लोगों ने यहाँ पर कैलकुलेट करी है ना, इतू सी जो इतना सा रेक्टेंगल निकाला है ना, उस पर जो फोर्स अप्लाई हो रहा है उसका वैल्यू और जो भी आपका डिस्प्लेसमेंट हो रहा है उसका वैल्यू। तो डिस्प्लेसमेंट कितना माना मैंने, dx मान लिया, और फोर्स क्या मान लिया मैंने, उस स्ट्राइप का एफ वन। तो जैसे आप लोग यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो कि मल्टीपल आप लोगों को यहाँ पर क्या दिख रहा है, रेक्टेंगल दिख रहा है। तो मैंने क्या एक रेक्टेंगल का, तो लेट एज्यूम पहले वाले रेक्टेंगल का जो अप्लाइड फोर्स है वो कितना है, एफ वन फोर्स है यहाँ पर। एंड ये जो एरिया है, ये जो आप लोग दोनों के बीच का जो एरिया देख रहे हो that is your delta x, छोटा सा एरिया है dx, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या करने वाले हैं, सॉल्व करने वाले हैं। तो मैंने बोला चलिए इसको इक्वेशन नंबर वन मान दीजिए, ठीक है। आपने इसको इक्वेशन नंबर वन मान लिया। इसी तरीके से आपने वर्क डन निकाला सेकंड वाली स्ट्राइप के लिए, और वो कितना हो गया, F two D X two हो गया, इसको इक्वेशन नंबर टू दे दो। इसी तरीके से डी डब्ल्यू थ्री हो गया, तो वो हो गया F three D X three हो गया, इक्वेशन नंबर थ्री। अब क्या करना है आप लोगों को, इसी तरीके से सबके निकाल लेने हैं, सबके निकाल लोगे तो अब यहाँ पर आपके पास में आ जाएगा डी डब्ल्यू। तो आपके पास में डी डब्ल्यू कहाँ से कहाँ तक चल रहा है भाई, तो भाई किया गया काम कहाँ से कहाँ तक है, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। और वो इतना सा है कि आपने ऐसे ही कितनी एन स्ट्राइप्स का निकाल रखा हुआ है, ठीक है। तो मैं बोल रही हूँ कि यहाँ पर जो टोटल वर्क डन है ना, तो we can say कि यहाँ पर हम सभी के सभी वर्क डन को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, कर सकते हैं कि नहीं। तो इस सिनारियो में हम यहाँ से लेकर के कहेंगे कि समेशन ऑफ एफ, ऑब्वियसली बात है F one F two F three क्या हो जाएगा आपके पास में, टोटल वर्क डन हो जाएगा, हम ऐसा लिख सकते हैं। तो समेशन ऑफ एफ, या फिर इसको और इजीएस्ट भाषा में मैं लिखूं तो आप इसको लिख सकते हो कि F one of D X one, ठीक है, plus F two of D X two plus F three D X three dash dash dash, लिख सकते हो यहाँ से यहाँ तक। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पर बेसिकली फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, और मैं बोल रही हूँ कि टोटल हम लोग कैलकुलेट करेंगे। हम लोग क्या कर रहे हैं, टोटल कैलकुलेट कर रहे हैं। तो मैं इसको क्या इजीएस्ट भाषा में लिख सकती हूँ कि मैंने कुछ नहीं किया, मैंने बस समेशन किया टोटल फोर्स का इनटू में d x, total d x, और कहाँ से कहाँ तक के, एक्स वन से लेकर के एक्स टू तक के समेशन कर दिया, तो मुझे मिल गया मेरा टोटल वर्क डन। तो टोटल वर्क डन को आप लोग इस तरीके से लिख सकते हो, या आप इसको लिख सकते हो W is equals to from, या फिर आप लोग इसको लिख सकते हो from zero to W, we can say हमारा जो टोटल वर्क डन है F into में from x one to x two d x, ठीक है। तो this is the form जहां पर आप वर्क डन को डिफाइन कर सकते हो। क्लियर सभी को? तो ये होता है आपका किया गया काम, कहाँ से आप लोग कहाँ तक के कर रहे हो। आप इंटीग्रेट कर दो पोजीशन एक्स वन से लेकर के एक्स टू तक के, और आपको मिल जाएगा टोटल वर्क डन, ठीक है। क्लियर सभी को ये चीज? और यहाँ पर डब्ल्यू वन से डब्ल्यू टू भी आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो, totally based on your concept, ठीक है। क्लियर सभी को?
ठीक है ना। चलिए, तो ये था आपका work done by variable force. Now बात करते हैं इसकी Energy की। अब आप Energy को कैसे डिफाइन करोगे, कैसे कैलकुलेट करोगे? देखो Energy कुछ नहीं होता है, सिंपल लॉजिक होता है कि it's the capacity of doing work. आप किसी भी काम, किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर जब कोई वर्क डन करते हो तो वो ऑब्जेक्ट में बाय डिफॉल्ट उस Energy के रूप में कंजर्व हो जाता है या फिर स्टोर हो जाता है, हम लोग ऐसे बोल सकते हैं। It is also scalar quantity, dimension similar to work होगा। तो वर्क का जो डायमेंशन होगा वो क्या लिखा होगा, मैंने मैंने शायद लिखवाया नहीं है आप लोगों को। तो आपका जो वर्क डन होता है उसका डायमेंशन के बारे में मैं बात कर देती हूँ। तो डायमेंशन क्या लिखोगे आप इसके, तो डायमेंशन लिखोगे आप लोग W is equals to F into में D होता है, F के डायमेंशन होते हैं एम एल टी की power minus two. So basically this is the like आप सिंपली इसको uh, थोड़ा सा देखिएगा कि जहाँ जहाँ पर आपके पास में फोर्स को आप लोग मेंशन कर रहे हो उसकी हम लोग बात कर रहे हैं। तो एम एल टी की पावर माइनस टू इंटू में डी, डी क्या है आपके पास में एल, तो आपका जो वर्क होगा उसका डायमेंशन हो जाएगा एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस में टू। तो ये आपके वर्क डन का डायमेंशन है। तो सिमिलर Energy का भी डायमेंशन होता है क्योंकि the capacity की बात हम लोग कर रहे होते हैं, ठीक है, हम लोग कैपेसिटी की बात कर रहे हैं तो सिमिलरली आपका वर्क बेसिक जो मैं बोल रही हूँ ना कि Energy है उसका भी डायमेंशन सिमिलर रहेगा। तो यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो M L to the power two to the power minus two, similar dimension as work. एक बात करते हैं यूनिट की, यूनिट जूल, अर्ग, ठीक है, practic practical unit is electron volt, kilowatt hour, calories, बहुत सारी लाइक हम यूनिट का यूज करते हैं प्रैक्टिकल भाषा में। अब आप बोलोगे मैम कैलोरी कहाँ यूज करते हैं, मैम इलेक्ट्रॉन वोल्ट, अभी आप आने वाले टाइम पर हर चीज़ को धीमे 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 अंडरस्टैंड करोगे, so don't think about a lot. अभी हम लोग बात करते हैं energy and type of energy के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो Energy में सबसे पहला पार्ट आपको पढ़ना है kinetic energy, सेकेंडरी पार्ट होगा आपका पोटेंशियल Energy. kinetic energy कहाँ से आती है किसी बॉडी के अंदर? ये आती है ड्यू टू मोशन। मतलब कि आपके पास में अगर कोई बॉडी, कोई ऑब्जेक्ट we velocity से ट्रैवल कर रहा है तो उसके अंदर जो kinetic energy होती है वो स्टोर हो जाती है in the term of sorry जो आप लोग बेसिकली मोशन के कारण जो भी वर्क डन होता है तो वो उस ऑब्जेक्ट के अंदर as a kinetic energy store हो जाती है, ठीक है। तो let assume mass m equal to mass of the body and v is equals to velocity of the body, then आप kinetic energy को रिप्रेजेंट कर सकते हो by K E। K E is the term जहां पर हम kinetic energy को रिप्रेजेंट करते हैं एंड आप इसको लिखते हो हाफ एम we square से, ठीक है। तो ये होता है kinetic energy का मैथमेटिकल फॉर्मूला।
इसको प्रूव करने के लिए भी एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है, होता है ऐसा बहुत बार कि आपको बोल दिया जाए कि बताइए कि आपने कहाँ पे कैसे प्रूव करना है इसको कि kinetic energy is half M V का स्क्वायर होता है। तो देखो मान लीजिए इसको थोड़ा एक्सप्लेन करती हूँ कि डेरिवेशन के लिए आपको क्या करना होगा, एक छोटा सा लॉजिक लगाना पड़ता है। वो लॉजिक क्या है बताती हूँ आप लोगों को। तो एक सिनेरियो इमेजिन करिए जहां पर हम क्या कर रहे हैं, हम किसी ऑब्जेक्ट की मोशन को रोक रहे हैं। अब आप बोलोगे मैम हम ऑब्जेक्ट की मोशन को रोक क्यों रहे हैं, क्योंकि हमको उसकी kinetic energy यानी हमें प्रूव करना है कि हाफ एम we square कहाँ से आया। तो देखो एक चीज समझना कि आपके पास में लेट एज्यूम कोई ऑब्जेक्ट है जो कि इनिशियल वेलोसिटी we से ट्रैवल कर रहा होगा या लेट एज्यूम you से ट्रैवल कर रहा है। मैंने कहा आपके पास में कि कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, मैंने कहा कोई ऑब्जेक्ट है, लेट एज्यूम कोई ऑब्जेक्ट है, ये पहले से ही v velocity से ट्रैवल कर रहा है, इसका मास कितना है, m है। एंड मैं बोल रही हूँ कि चलो एक काम करो कि ये किसी वेलोसिटी से ट्रैवल कर रहा है एंड now think about कि आपने इसकी वेलोसिटी के जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स अप्लाई किया है और फिर वो डी डिस्प्लेसमेंट को क्या कर रहा है, वो ट्रैवल करके रुक जा रहा है और इसकी फाइनल वेलोसिटी कितनी हो गई है, वो हो गई है v, इसको we one नाम दे दीजिए, उसको हम लोग नाम दे देते हैं we to, जिसका वैल्यू कितना आ गया है, जीरो आ चुका है। चीज ये चीज क्लियर हुई सब लोगों को? तो यहाँ पर हमारे को दो से तीन चीजों के ऊपर फोकस करना है। The first part कि हमने जो फोर्स अप्लाई किया है, हमने जो फोर्स अप्लाई किया है वो इस डायरेक्शन में किया है, हमने फोर्स इस डायरेक्शन में किया है, उसके बावजूद जैसे ही फोर्स अप्लाई करना स्टार्ट किया, हमारा जो ऑब्जेक्ट है जो कि ऑलरेडी we velocity से ट्रैवल कर रहा था, वो डी डिस्प्लेसमेंट क्या कर रहा है, ट्रैवल करके स्टॉप हो गया, रुक गया। आप भाग रहे हो, अचानक से किसी ने सामने धक्का दे दिया, आप थोड़े से आगे सरके और रुक गए, तो वो वाला सिनेरियो की बात कर रही हूँ मैं। तो इन this case आपका जो फोर्स है, यहाँ पर हम लोग बात करते हैं, तो जो अप्लाइड फोर्स है वो कितना हो जाएगा, एम ए हो जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पर आपके पास में जो एक्सेलरेशन है वो कैसा है, निगेटिव एक्सेलरेशन है ड्यू टू रिटार्डेशन। यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका जो ऑब्जेक्ट है वो क्या हो रहा है, वो रुक गया है, वहां पे क्या आ रहा है, रिटार्डेशन आ रहा है। तो we can say that कि this is minus F by M, क्योंकि आपके पास में वेलोसिटी क्या हो चुकी, change in velocity is zero, तो एक्सेलरेशन कैसा आ गया आप लोगों के पास में, माइनस एफ बाई एम के इक्विवेलेंट आ गया। इक्वेशन नंबर वन दे दीजिए, क्लियर। अब जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि हम पहले किसी वेलोसिटी से थे, फिर हम जाकर क्या हो गए, रुक गए, स्टॉप हो गए। सो आफ्टर that time हम कह सकते हैं कि मेरा जो इक्वेशन ऑफ मोशन है, जहां पर मुझे एक्चुअली में कैलकुलेट करना है relation between Mass, velocity and applied force. तो मैं वहां पे कैलकुलेट करूंगी किस तरीके से, by third equation of motion. तो after third equation of motion we know that कि we one का मतलब we to का square is equals to V one का स्क्वायर प्लस टू ए एस होता है, या v square equal to u square plus two a s होता है। अब इसी का हम लोग क्या करने वाले हैं, यूज करने वाले। तो मुझे एक बात बताइए, we one का वैल्यू कितना था? मैंने कहा था v one is equal to v and v two is equal to zero होता है। तो यहाँ पर we to का वैल्यू कितना करोगे, जीरो का square equal to v one कितना है, v का स्क्वायर प्लस टू ए का वैल्यू कितना निकाला, माइनस में एफ बाई एम इंटू में आपने बोला डिस्प्लेसमेंट डी है इसका, एस भी लिख सकते हो, डिस्प्लेसमेंट डी है इसका। सो फॉर this case आप बताइए मुझे कि आप इसको लिखोगे we square या टू we square minus में टू एफ इंटू में डी बाय एम, सॉरी कितना हो गया, ये हो गया इक्वल टू जीरो लिख सकते हो। अरे भाई इसको ऐसा लिख सकते हैं या फिर इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है। आप इतना मत करो, आप बस इतना सिंपली कर दो, यहाँ पे ट्रांसफर कर दीजिए इस चीज का, तो we square equal to आपके पास में two F by M into में डी आ जाएगा आ जाएगा। यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए इसका, तो एम वी का स्क्वायर हाफ या फिर m v square by two equals to F into में डी आ गया। तो आपको ये कुछ रिलेटेबल दिख रहा है क्या? यहाँ पर क्या पता चल रहा है? इससे पता चल रहा है कि जो भी हम लोगों ने उस ऑब्जेक्ट को रोकने में काम किया वो कहीं ना कहीं उस ऑब्जेक्ट की kinetic energy के रूप में उसके अंदर स्टोर्ड था। जितना वर्क डन हम लोगों ने इसको रोकने में किया है उतना ही उसके पास में अब क्या थी, kinetic energy प्रेजेंट थी। तो this is how we calculated kinetic energy of a moving object. तो हमारे पास में अगर कोई ऑब्जेक्ट मान लीजिए we velocity से पहले से ट्रैवल कर रहा था, हम उस पर कुछ फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, तो उस फोर्स के दौरान जितना डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो उतना काम उसके अंदर उसकी kinetic energy के रूप में था। तो ये हमारा सिनेरियो होगा जहां पर हम लोगों ने प्रूफ किया कि आपका जो जितना भी रोकने में उसको वर्क डन किया है वो equal to one by two m v square के इक्वल था, जो कि उसके अंदर Energy है कौन सी, काइनेटिक। तो we will say this is our kinetic energy. Clear? तो ये थी आपके पास में kinetic energy, ठीक है। अब kinetic energy के बाद हमें जो फोकस करना है उसके उसके ऊपर बात कर लेते हैं, and that is our work energy theorem. And इसके पहले भी कुछ कुछ चीज़ों पे हमें फोकस करना है। देखिए हम सारी सारी चीज़ें एक साथ में कवर अप नहीं करेंगे, हम बहुत धीमे धीमे प्यार प्यार से पढ़ाई करने वाले हैं, ठीक है। क्लियर ये सब चीज़ें, Energy तक की चीज़ें क्लियर सभी लोगों को। अब यहाँ पर एक चीज़ और आपको ध्यान रखने वाली है कि हम लोगों ने हाफ एम we square तक प्रूफ कर दिया है, लेकिन एक बात बताना मुझे, मोमेंटम और एम we square के बीच में भी आपको रिलेशन पता होना चाहिए। एग्जाम में पूछ लेते हैं कि what is the relation between momentum and your kinetic energy, तो वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
सो start करते हैं आपके पास में मोमेंटम से। तो ऑब्वियसली बात है, अगर ये m मास का ऑब्जेक्ट v velocity से ट्रैवल कर रहा है तो इसका कुछ मोमेंटम होगा। सो we know that कि momentum is equals to m into में v होता है। इक्वेशन नंबर मैं इसको वन दे देती हूँ, इससे मैं दे देती हूँ टू। तो यहां से मैं वेलोसिटी का वैल्यू कैलकुलेट करूंगी तो it will be p by m लिख सकती है। इक्वेशन नंबर थ्री मैंने लिख दिया। So by equation number three and one, क्या मैं v की जगह पे p by M लिख सकती हूँ? जहां जहां v है वहां वहां p by m लिख देते हैं। सो, यहाँ से kinetic energy is equivalent to half m into में आपका क्या है p by m का स्क्वायर आप लोग कर सकते हो कर सकते हो। यहां से सॉल्व करोगे तो हाफ एक m से एक m cut जाएगा, p का स्क्वायर बाई m बच जाएगा इक्वल्स टू kinetic energy. तो ये एक छोटा सा रिलेशन होता है kinetic energy एंड मोमेंटम के बीच में कि P is equal P square equals to two mass into में kinetic energy, ठीक है, और इसका रूट ले लीजिए, आपको क्या मिल जाएगा, आपका मोमेंटम मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हम लोगों ने क्या कैलकुलेट किया है, हम लोगों ने कैलकुलेट किया है मोमेंटम, ठीक है। This is our momentum जो कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो। तो ये क्या है मोमेंटम जिसको आपको कैलकुलेट करना था। तो मोमेंटम और आपका जो relation between your kinetic energy है काफी ज्यादा काम की चीज है, ये आपको आना ही चाहिए वाला सिनेरियो है, केस है, क्योंकि बहुत सारे आप क्लास ट्वेल्थ में इसके बहुत एग्जाम्पल देखने वाले हो जहां पर बार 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 मोमेंटम ऑफ पार्टिकल पूछ लिया जाता है विद kinetic energy, और बहुत मजे आते हैं वो क्वेश्चन को सॉल्व करने में। आप लोग करोगे आगे आके तो ये छोटा सा रिलेशन बहुत हेल्पफुल होता है वहां पर, ठीक है, ओके। अब बात करते हैं इसकी work energy थ्योरम। तो जैसे हम लोगों ने अभी निकाला कि जो भी हम लोग काम कर रहे होते हैं वो बेसिकली Energy के रूप में उस ऑब्जेक्ट में स्टार्ट मतलब क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है। तो उसी को हम लोग यहाँ पर अंडरस्टैंड करने वाले हैं in theorem. It state that the work done by a force acting on a body is equal to the change produced in the kinetic energy of that body, ठीक है। बहुत सिंपल सी चीज़ है। आप जितना काम कर रहे हो उसको रोकने के लिए, या फिर हम कह सकते हैं कि हम किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर उसके पास ऑलरेडी kinetic energy है, ठीक है, और हम उस पर फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, हम उस पर काम कर रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वो उतना ही होगा जितना उसकी kinetic energy में चेंज आ रहा है। तो जितना हम लोग काम कर रहे हैं उसके ऊपर रोकने के लिए या फिर उसके kinetic energy में चेंज करने के लिए, तो उतना ही चेंज इन kinetic energy के इक्वल इक्विवेलेंट होगा। समझते हैं इसको एक छोटे से एग्जाम्पल के थ्रू। तो मान लीजिए एम ऑब्जेक्ट का ये क्या है, हमारे पास में एम मास का कोई ऑब्जेक्ट है, ये ऑलरेडी किसी वेलोसिटी we से ट्रैवल कर रहा था या फिर यू से, इनिशियल वेलोसिटी you मान लेते हैं। तो मैंने कहा कि लेट एज्यूम ये ऑब्जेक्ट ऑलरेडी किसी इनिशियल वेलोसिटी you से चल रहा था, भाई चल रहा होगा यू से, thirty kilometre per second, sorry thirty kilometre per hour हो सकता है, थर्टी मीटर पर सेकेंड हो सकता है, तो भाई चल रहा है ये एम मास का ऑब्जेक्ट। अब मैंने क्या बोला कि मैंने इसके ऊपर फोर्स अप्लाई करना है, मैंने क्या करना है, मैंने इस पे काम करना है। अब सिंपली बात है, तो मुझे क्या करना है, काम करना है ताकि इसके अंदर kinetic energy में चेंजेस आए। तो इस समय पर फर्स्ट पोजीशन जहां पर वो इनिशियल वेलोसिटी u से चल रहा होगा, तो इसकी kinetic energy मैं के ई वन मान लेती हूँ एंड वो किसके इक्वल होगी, one by two m u के स्क्वायर के होगी। ये बात तो समझ रहे हो। तो ये kinetic energy तब है जब आपकी वेलोसिटी u थी एंड आफ्टर सम टाइम हमने क्या किया, इसके ऊपर कुछ फोर्स अप्लाई कर रखा है एंड आपके जो वही सेम एम मास के ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी u से चेंज होकर के v हो गई है। पहले कितनी थी, u थी, और हमने क्या किया, इसके ऊपर फोर्स अप्लाई कर रखा है। लेट एज्यूम यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट d हो रहा है इस बीच में एंड आपकी जो वेलोसिटी कितनी हो गई है, वो वेलोसिटी हो गई है u से v के बराबर। ठीक है, अभी मैं फोर्स की डायरेक्शन के ऊपर बात नहीं करूंगी, मैं पहले बता दे रही हूँ, हम लोग बस अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि एक्चुअल में क्या हो रहा है। तो यहाँ पर जो मैंने फोर्स अप्लाई कर रखा हुआ है और फोर्स अप्लाई करने के कारण जो चेंज इन Energy हुआ है उसे हम लोग ऑब्जर्व करेंगे। तो this is like जब वेलोसिटी v हो जाएगी, let assume kinetic energy is K E two and वो इक्विवेलेंट हो जाएगी one by two m v के स्क्वायर के। ठीक है, तो ये kinetic energy तब थी जब इनिशियल वेलोसिटी u थी, ये kinetic energy तब है जब इनिशियल वेलोसिटी आपकी क्या है, v है। तो चेंज इन kinetic energy यानी डेल्टा के के अगर मैं निकाल लेती हूँ तो that will be equivalent to जो भी हम लोगों ने यहाँ पर फोर्स अप्लाई करके Work डन किया है उसके इक्वल हो जाएगी। बस इतना सा हमें समझना है, इसको हम लोग प्रूव भी करेंगे। That means मुझे प्रूफ करना है कि जो भी Work डन किया है वो हमारे उस ऑब्जेक्ट की चेंज इन kinetic energy के इक्विवेलेंट काम हम लोगों ने कर रखा है। ये हमें प्रूव करना है। कैसे करेंगे इसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो प्रूव करने के जो रूल है वो बहुत सिंपल सा है। सिमिलरली सेम चीज मैंने आपको एक्सप्लेन करना था। लेट एज्यूम मैं यहाँ पर फिर से अप्लाई कर रही हूँ थर्ड लॉ ऑफ न्यू, मतलब third equation of motion. Third equation of motion से मुझे क्या पता चलता है कि यार हमारे पास में जो ऑब्जेक्ट है, अगर मान लीजिए वो इनिशियल वेलोसिटी उसकी U है, फाइनल वेलोसिटी v है एंड जो भी उसका एक्सेलरेशन है लेट एज्यूम a है and displacement is b। Then we can write third equation of motion, जो कि हम लोगों ने सिमिलरली अभी कैलकुलेट किया था। थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज हम लोगों ने यहाँ पे किया था। नाउ मैं यहाँ पर वापस से सिमिलर यूज कर रही हूँ, तो that is v square equals to u square plus two a s के इक्विवेलेंट में होता है, जहां मैंने बोला s displacement है उसको आप d put कर दीजिए, ठीक है। तो आपने यहाँ पर लिख दिया टू ए डी। Now मुझे यहाँ से एक्सेलरेशन का वैल्यू कैलकुलेट करना है, तो I can write v square minus u square equals to two a d, या यहाँ से आप लोग सॉल्व कर लीजिए, आपके पास जो वैल्यू आ जाएगा that will be two a d is equals to v square minus में you square, और a equals to v square minus में u square divided by two into में d। चीजें क्लियर सभी को? ये एक्सेलरेशन का वैल्यू निकाल लिया मैंने। इक्वेशन नंबर इसको हम लोग वन दे देते हैं। नाउ अब मैं एक चीज तो जान रही हूँ कि we also know हमने कितना फोर्स अप्लाई कर रखा है, एम ए के बराबर अप्लाई कर रखा है। एंड मैं ये जानती हूँ जितना मैंने फोर्स अप्लाई कर रखा है वो किसके लिए अप्लाई कर रखा है, ताकि वेलोसिटी में चेंजेस आ सके। सो फॉर that हम यहाँ पे वेलोसिटी का जो बेसिकली जो चेंज इन एक्सेलरेशन है वो निकाल लेंगे। तो आपके पास में कितने बड़ा आ गया, एफ बाई एम के इक्वल आ गया। इसको इक्वेशन नंबर हम लोग टू नाम दे देते हैं। तो by equation number one and two we can write, क्या राइट कर सकते हैं, we can easily write कि F by m is equals to v square minus u square by two. Clear? अब मुझे बस सिंपली दो चीजें करनी है, वो है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो F into में two d is equals to m v square minus में एम यू का स्क्वायर। यहां से आप लोग F into में d को इस तरीके से भी लिख सकते हो, एम we square minus में m u square by whole two. ठीक है, तो ये आप लोगों ने लिख दिया। हमको पता है F into में D total work done हो जाएगा आपका। तो we can write, we know that, what we know that W is equals to F into में D। तो इसको अगर मैं इक्वेशन नंबर थ्री नाम दे दूं, so by equation number three हम क्या लिख सकते हैं कि W is equals to half m v square minus में हाफ एम यू का स्क्वायर, जो हमें बता रहा है this is kinetic energy. जब हमारी वेलोसिटी क्या हो गई है, v थी। देखो हमारी kinetic energy K one M U का स्क्वायर, ये थी K K two M V का square, half m v square. तो हम यहाँ पर लिखेंगे W is equals to basically K E two minus kinetic energy of one part object का पहले का और इनिशियल का बेसिकली डिफरेंस ले रहे हैं। सो, हमारा जो भी वर्क डन होगा वो डेल्टा के ई के इक्विवेलेंट होगा और यही हमें प्रूफ करना था। यही तो work energy थ्योरम थी जो कि मुझे एक्सप्लेन करनी थी आप लोगों को। सिंपल है, कुछ भी दिमाग नहीं खर्च करना आपको। तो work energy थ्योरम क्या बता रही है हमारे पास में कि जब भी हम लोग कोई फोर्स अप्लाई करके ऑब्जेक्ट का क्या कर रहे हैं, वेलोसिटी चेंज कर रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है kinetic energy में भी चेंज आएगा। तो kinetic energy में जो चेंज आ रहा है ना, वो जो फोर्स अप्लाई किया है उसके द्वारा किया गया टोटल वर्क डन के इक्विवेलेंट आ जाएगा। तो जो भी चेंज इन kinetic energy है उस ऑब्जेक्ट पे अप्लाइड वर्क डन के इक्विवेलेंट हो जाएगा। क्लियर है सबको? बस, तो ये थी आपकी work energy थ्योरम। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग बढ़ेंगे आगे की चीजें, आगे और भी मजा आने वाला है, पावर एंड चीजों को हम लोग कवर अप करेंगे। तब तक के लिए bye bye, tata, see and take care guys.